हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे भी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। सैंगची कार से निकलने के बाद जोशु का बाइक खड़े होकर ही वेट करने लगती है। देखकर सांग्यान कहने लगता है कि मैं तो फिर यहाँ से चला जाता हूँ। तो वो कहने लगती है कि क्यों, तुम्हारा प्लान तो आज बारबेक्यू करने का था ना। तो सांग्यान कहने लगता है कि तुम्हें बाहर खड़े होकर काफी मजा आ रहा है ना, इसलिए मैंने कहा। तो वो कहती कि ठीक है तुम चले जाओ, मेरा मोबाइल मुझे दे दो। तो फिर से इन दोनों की छोटी सी लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। इतने में पीछे से जोशु भी आ जाता है। जोशु के आने के बाद सैंगची फ्रंट पर आकर बैठने लगती, बल्कि अपना मोबाइल लेकर पीछे जाकर बैठ जाती है। और जोशु भी सेम वैसे ही करता है, पहले आगे का डोर ओपन करके फिर पीछे जाकर बैठ जाता है। तो पीछे बैठकर जोशु जब उसे सीट बेल्ट लगा रहा होता है तो सांग्यान तो कुछ और ही समझ लेता है और ऐसे एक्सप्रेशन दे रहा होता है कि मैं तुम्हारा भाई भी यहाँ पर बैठा हुआ हूँ। तो सैंगची कहने लगती है कि तुम कार ड्राइव क्यों नहीं कर रहे हो, जल्दी करो ना। तो वो कहता है कि मैं तुम लोगों का पर्सनल ड्राइवर नहीं हूँ। और फिर सैंगची की वही वाली बचपन की बात भी बताने लगता है जब ये उसके साथ शिफ्टिंग के लिए आई थी। तो जल्दी से सैंगची उसका मुंह बंद करवा लेती है और मारवा खाने के बाद फिर सांग्यान उन दोनों को लेकर जाता है। सांग्यान तो आ रहा होता है, बाकी सब उसके फ्रेंड्स उनका वेट कर रहे होते हैं। पर जैसे ही पीछे जोशु और सैंगची को हाथ पकड़े देखते हैं तो उसका फ्रेंड पूछने लगता है कि ये क्या चल रहा है इन दोनों के दरमियान। तो चैन कहता है कि तुम्हें नहीं पता तो मैं भी नहीं बताऊंगा। फिर जोशु आगे खुद ही अपनी गर्लफ्रेंड का इंट्रोडक्शन करवा देता है। तो वो कहने लगते हैं कि जब हम ग्रेजुएट हुए थे ये तो तुम्हारी बहन थी। तो वो कहता है कि हाँ उस टाइम पर मुझे इस पर क्रश था, पर मैं एम्बेरस फील कर रहा था ये बताते हुए। फिर वो एक साथ बैठकर ड्रिंक करने लगता है। तो यान सैंगची को ड्रिंक करने से रोकने लगता है, पर सैंगची नहीं रुकती बल्कि सांग्यान का ही उल्टा नाम ले लेती है। सांग्यान तो इस बात के बाद उस पर प्रैंक ही करने लगता है कि जैसे मैं मॉम को कॉल कर रहा हूँ, पर जोशु उसके पास से मोबाइल पकड़ कहने लगता है कि अब बस कर दो। और फिर इस डिनर के बाद सैंगची जोशु के साथ घर वापस आ रही होती है, पर सैंगची का बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा होता घर जाने का। और उसके दिमाग में एक क्वेश्चन भी होता है कि जोशु क्या तुम्हें सच में अल्कोहल से एलर्जी है। तो वह कहने लगता है कि चलो चेक करके देख लेता हूँ। ये कहकर वो सैंगची को किस कर लेता है। फिर कहता है कि मुझे नहीं लगता अब एलर्जी है, लगता चली गई, चलो और किसेस करके देखता हूँ। ये कहकर उसे फेस पर जगह जगह किस करने लगता है और फिर कहने लगता है कि मैं तुमसे दिन में एक बार मिलूं तो वो ठीक है, पर जब तुम मुझे ना मिलो तो मैं तुम्हें बहुत ज्यादा मिस करता हूँ। इस बात के बाद जोशु फिर से सैंगची को किस करता है, पर अभी जोशु किस करके पीछे नहीं हटता। इससे पहले ही सैंगची वहाँ से भाग जाती है घर के लिए। और जब घर पर पहुंचती है पानी पी रही होती है, इतने में बाहर से उसकी मॉम भी आ जाती है। मॉम को देख के पूछने लगती है कि मॉम आप कहाँ पर थी। तो उसकी मॉम कहती है कि मैं बाइक कूड़ा फेंकने गई थी। और फिर सैंगची वहाँ से अपने रूम में आ जाती है, उसके पीछे पीछे उसकी मॉम भी आ जाती हैं और आकर उसके पास बैठ जाती है। कहने लगती है कि तुमने ड्रिंक की है। तो वह कहती है कि हाँ मामा थोड़ी सी किया, पर भाई भी तो वहीं पर था। तो वह कहती है कि ठीक है भाई हो तो ड्रिंक कर लो, वरना ड्रिंक नहीं करनी। और फिर फाइनली उसकी मॉम वो पूछ लेती है जो पूछने के लिए आई थी कि तुम और जोशु क्या डेट कर रहे हो। अब ये सुनकर तो सैंगची बिल्कुल चुप सी हो जाती है और फिर अपनी मॉम को कहने लगती है कि मैं आपको बताना चाहती थी, पर अभी मुझे खुद को समझ नहीं आ रहा था मैं आपको कैसे बताऊं। तो उसकी मॉम कहती है कि समर ब्रेक में जब तुम घर पर नहीं आई तो यही वजह थी। तो वो कहने लगती है कि हाँ थोड़ी सी रीजन ये भी थी। तो सैंगची की मॉम कहने लगती है कि तुम्हें उसके बैकग्राउंड के बारे में पता है, उसकी फैमिली के बारे में क्या पता है कि उसके डैड ने क्या किया है, और अभी तक उसके डैड ने जिनको मारा था वो उसके घर पर उसके लिए कोई ना कोई मसला खड़ा कर देते हैं। तो सैंगची कहने लगती है कि हाँ मुझे सब कुछ पता है, पर अब ऐसा कुछ भी नहीं होता।
तो उसकी मॉम कहने लगती है कि क्या तुम भी इस मसले से गुजरी हो? तो सैंगची कुछ नहीं बोलती बल्कि कहती है कि मॉम जाशु मुझसे बहुत प्यार करता है, मुझे बहुत लाइक करता है, मैं भी उसे बहुत लाइक करती हूँ। तो उसकी मॉम कहने लगती है कि तुम दोनों के दरमियान बहुत ही ज्यादा एज गैप है और इस बारे में सोचना, ये कहकर उसकी मॉम वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट डे आता है एक जगह पर सैंगची अपनी मॉम की बातों के बारे में सोची होती, इतने में वहाँ पर जाशु भी आ जाता है जो पीछे से आकर उसे अपने आने का सरप्राइज सा देता है। आप ही दोनों बैठकर बातें वगैरह करने लगते हैं, जिसमें जाशु से बताता है कि मैं सोचा हूँ कि मैं तुम्हारे मॉम डैड से मिलूं। तो सैंगची भी उसकी बात सुनकर कहती है कि हाँ अच्छा आइडिया है, तुम्हें मिलना चाहिए। और फिर दोनों चलते हुए जा रहे होते हैं तो सैंगची जाशु से पूछने लगती है कि क्या तुम मेरे साथ खुश हो, जिस पर जाशु कहता है कि हाँ खुश हूँ। तो वो दोबारा उससे पूछने लगती है, जिस पर जाशु कहता है कि हाँ सच में मैं तुम्हारे साथ बहुत खुश हूँ। तो सैंगची कहने लगती है कि मैं सोचती हूँ कि मुझे ट्वेंटी नाइन ईयर्स की होना चाहिए था। तो जाशु कहते हैं कि क्यों? तो वो कहने लगती है कि तुम ट्वेंटी सिक्स के होते और मैं ट्वेंटी नाइन की होती, फिर भी मैं तुमसे बड़ी होती ना, और तुम्हें मेरे भाई से छोटे होने की वजह से मार ना खानी पड़ती। तो जाशु कहने लगता है कि नहीं ऐसी बात नहीं, मुझे तो एक छोटी लड़की ही चाहिए थी। तो वो कहती है कि कल को अगर मैं बूढ़ी हो गई तो जाशु कहता है कि फिर भी मुझसे छोटी होगी ना तुम। तो सैंगची खुश होकर उसके साथ जाने लगती है। और फिर हमें जाशु सैंगची के घर पर दिखाया जाता है। सैंगची के डैड ने उसे अपने घर पर बुलाया होता है जब सैंगची अपनी फ्रेंड्स के साथ बाइक घूमने गई हुई थी। और जाशु से कहने लगते हैं कि मैंने तुम्हें इसलिए इतनी जल्दी में बुलाया क्योंकि मैं ये बात सैंगची के सामने नहीं करना चाहता था। तो जाशु कहने लगता है कि हाँ जी बोले, जो आपने बात करनी है करें। तो सैंगची के डैड कहने लगते हैं कि मैं खुश हुआ था जब मुझे तुम्हारे और सैंगची के रिलेशन के बारे में पता लगा था, पर थोड़ा शौक भी हुआ था क्योंकि तुम दोनों के दरमियान एज का काफी डिफरेंस है, तुम उससे काफी बड़े हो, पर उसका बचपन से तुम हमेशा ख्याल रखते हो, अच्छे से तुमने उसको हमेशा ट्रीट किया है और उम्मीद करता हूँ कि तुम आगे फ्यूचर में भी उसका अच्छे से ख्याल रखोगे। पर मुझे तुम्हारी फैमिली के बारे में होता है कि उस वजह से सैंगची की लाइफ में कुछ भी असर ना हो। तो जाशु कहने लगता है कि वो तो सब ठीक हो गया है। तो सैंगची के डैड उसके डैड के बारे में पूछने लगते हैं तो वो कहता है कि अभी भी डैड की वही कंडीशन है, वो कोमा में है। तो सैंगची के डैड कहने लगते हैं कि तुम्हें अजीब लग रहा होगा कि मैं इस तरह के क्वेश्चन तुमसे पूछ रहा हूँ, आखिर तुम मेरी बेटी से डेट भी तो कर रहे हो। तो जाशु कहता है कि नहीं आप जैसे मर्जी पूछे, मुझे कोई मसला नहीं है। तो थोड़ी बहुत बातें लगाकर भी सैंगची के डैड कर ही देते हैं। अब जाशु के जाने के बाद रात हो जाती है, सैंगची रात में घर वापस आती है और अपने डैड के पास आकर बैठ जाती है खाना खाने के लिए। तो उसके डैड उसके साथ कुछ बचपन की बातें कर रहे होते जब उसका भाई था पर ये नहीं थी, और इसके आने पर इसके भाई को बहुत गुस्सा आता था कि एक बहन आने की वजह से मॉम डैड मुझे कम प्यार करने लगे हैं। सैंगची इन बातों पर हंस रही होती है, तभी उसके डैड उसको जाशु के आने का बता देते हैं कि तुम्हारे जाने के बाद मैंने जाशु को बुलाया था, मैं नहीं चाहता था कि तुम यहाँ हो तो मैं उससे बात करूँ, तुम्हें गुस्सा भी आ रहा होगा कि मैंने उसे क्यों बुलाया। तो सैंगची कहती है कि अच्छा आपने बुलाया पर ये गलत बात थी, पर आपने उससे क्या बात की। तो उसके डैड जाशु की बात छोड़कर सैंगची के बारे में बात करने लगता, कहने लगते हैं कि तुम्हें अपने और उसकी एज का पता है ना, और तुम्हें उसके बैकग्राउंड का पता है, अगर तुम अभी रिलेशन खत्म करना चाहती हो तो बता दो, ये ना हो कि तुम्हें फ्यूचर से इससे कोई मसला हो। अगर तुम खुद नहीं बता सकती तो हमें बता दो, हम तुम्हारी हेल्प कर देंगे बताने में कि तुम्हें उससे ब्रेकअप करना है। पर सैंगची अपने मॉम डैड से कहने लगती है कि मुझे किसी चीज से कोई मसला नहीं है और ना ही उसकी फैमिली से। उसकी फैमिली का कोई भी मसला होगा मैं उसके साथ उसका साथ देने के लिए तैयार हूँ और हर चीज बर्दाश्त कर लूंगी। तो उसके मॉम डैड आगे कोई बात करने लगते हैं तो सैंगची वहाँ से अपने रूम में चली जाती है और अभी भी रूम में आने के बाद उसको सिर्फ अपने मॉम डैड की बातें याद आ रही होती हैं। तो वो भी जाशु को कॉल कर लेती है, पर जाशु जब उसे हेलो कर रहा होता तो वो कुछ भी नहीं बोल रही होती और एक लफ्ज बोलती है तो जाशु कहने लगता है कि तुम कुछ बोल क्यों नहीं रही। तो वो उसे कहने लगती है कि मेरे डैड ने तुमसे जो भी बात की प्लीज उसे दिल पर मत लेना। तो जाशु कहता है कि कोई ऐसी बात नहीं हो जो मैं दिल पे लूं। तो सैंगची से पूछने लगती है कि क्या कहा था डैड ने। तो अभी भी जाशु से मजाक के ही मूड में होता है। तो सैंगची कहने लगती है कि मैं सीरियस हूँ और मैंने तुम्हें इसलिए कॉल की क्योंकि मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि तुम ग्रेट हो, तुम बहुत अच्छे हो। तो जाशु कहने लगता है कि क्या हो गया है, तुम्हारे डैड ने मुझे कुछ भी नहीं कहा और जाकर सो जाओ, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और ये भी बताता है कि मुझे एक काम आ गया जिसकी वजह से मुझे कल ही वापस जाना होगा सुबह की फ्लाइट से। तो सैंगची कहने लगती है कि मैं तुम्हें सुबह छोड़ने के लिए जाऊंगी, पर जाशु कहता है कि मैं छोटा बच्चा नहीं हूँ, मैं खुद चला जाऊंगा, तुम आराम से सो जाओ। तो दोनों एक दूसरे को बाय कह देते हैं। पर कॉल कट होने के बाद भी सैंगची को सिर्फ उसकी फिक्र हो रही होती है और यहाँ तक कि जैसे ही सुबह होती है तो सैंगची तो अपना लगेज वगैरह पैक करके भी ले आती है। तो उसके मॉम डैड उसके पास सामान देख के उससे पूछने लगती है कि तुम कहाँ पर जा रही हो। तो वो कहने लगती है कि मैं वापस जा रही हूँ क्योंकि मुझे वहाँ जाकर जाशु से बात करनी है, एक बात है जो मैंने उससे पूछनी है। तो उसके मॉम डैड उसे कुछ कहने वाले होते हैं तो सैंगची कहती है कि मुझे पता है कि आप मुझे क्या कहना चाहते हो, पर मैं भी बड़ी हो चुकी हूँ, मुझे भी अपने बारे में खुद सोचने दें, इसलिए मैं अपने लिए खुद लड़ूंगी। और मुझे इस बात का भी पता है कि आपको जाशु पर यकीन नहीं है, पर एक बार अपनी बेटे पर तो यकीन करके देखें। अब इस बात के बाद उसके डैड कहते हैं कि मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ एयरपोर्ट तक। तो सैंगची यहाँ से यही तो पहुंच जाती है, पर जैसे एयरपोर्ट में पहुंचते हैं तो वहाँ पर पहुंचते साथ ही उसको जाशु की कॉल आ जाती है जो उसे कहने लगता है कि तुम्हारे भाई से पता लगा कि तुम यहाँ पर आ रही हो। तो वो कहती है कि हाँ और मैं पहुंच गई हूँ, अभी मैं एयरपोर्ट पर हूँ। तो वो कहता है कि वहीं पर मेरा वेट करना, मैं तुम्हें लेने के लिए आ रहा हूँ। तो सैंगची एक जगह पर बैठ कर उसका वेट करने लगती है। उसको वही टाइम याद आने लगता है जब वो एक दफा पहले भी यहाँ एयरपोर्ट पे आई थी हाई स्कूल के टाइम पर, और हाथ में वो छोटे होते से लिखने वाले स्टार्स भी लेकर आती है। तो रो रही होती है तो कहती है कि नहीं मुझे रोना नहीं है। इतने में वहाँ पर जाशु भी आ जाता है। तो जाशु कहने लगता है कि तुम इतनी जल्दी यहाँ पर क्यों आ गई। और फिर सैंगची के फेस को देखकर कहता है कि तुम्हें क्या हुआ बताओ। तो वो उससे पूछने लगती कि तुम्हें याद है कि जब मैं हाई स्कूल में होती थी तो मैं यहाँ पर अपने एक ऑनलाइन फ्रेंड से मिलने आई थी, मतलब ऑनलाइन क्रश से। तो वो कहता है कि हाँ मुझे याद है। तो सैंगची कहती है कि मैंने तुमसे झूठ बोला था, मैं किसी से नहीं मिलने आई थी बल्कि तुम्हें देखने के लिए आई थी। ये बात सुनकर जाशु तो बिल्कुल हैरान हो जाता है और सैंगची कहती है कि मुझे अपने भाई से पता लगा कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड बन गई है तो इसलिए मैं यहाँ पर आई थी। मुझे यहाँ आने के बाद तुमसे प्यार नहीं हुआ था बल्कि मैं तो तुम्हें बचपन से लाइक करती हूँ। तो उसको वो वही वाले स्टार्स भी देते और कहती है कि ये मैंने तब लिखे थे जब मैं छोटी होती थी। तो जाशु पहले वाला ओपन करके देखता है तो उसमें लिखा होता है कि मेरा एक सीक्रेट है जिसको मैं मान नहीं रही हूँ, पर मुझे एक लड़के पर क्रश है। और जाशु का नाम भी आगे लिखती है और कहती है कि ये मैंने उस टाइम पर लिखा था जब मुझे तुम्हारा नाम भी लिखना नहीं आता था। और फिर दूसरे वाला ओपन करके देखता है तो उसमें लिखा होता है कि मैं ज्यादा पैसे कमा कर उसके साथ उसका कर्जा उतारने में हेल्प करूंगी। तो सैंगची कहने लगती है कि इनको पढ़ने के बाद तुम्हें यकीन आ गया होगा ना कि तुम कितने अच्छे लड़के हो।
दूसरों की बातों पर गौर नहीं करो जो तुम्हें बुरा कहते हैं, वो तो है ही ऐसे। क्या तुम्हें मुझ पर यकीन है? क्या तुम हमेशा मेरे साथ रहोगे? जाशु कुछ नहीं बोल रहा होता, उसकी आंखों में आंसू आए होते हैं। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।